यूपी से हैं गोविंदा जी, स्वागत है आपका।
हेलो हाँ नमस्कार।
जी
आदाब। जी।
हेलो।
बोलिए, सवाल कर लीजिए।
अरे क्योंकि वज़न कम करने के लिए और पैर में यूरिक एसिड है तलुए के नीचे बढ़ जाता है, दर्द होता है।
आपकी उम्र क्या है?
उनतीस साल।
तो देखिए, यूरिक एसिड की एक अच्छी दवा मैं आपको बताता हूँ। रॉ मटेरियल है सारे। ये अलसी आती है, अलसी ये ले लें, दो चार सौ ग्राम लेके हल्का सा भून के पाउडर बना लें और ये अलसी एक चम्मच खाएं और एक ले लें नमक जैतून। नमक जैतून एक नमक जैसा दिखने वाला एक पदार्थ है जो नमकीन नहीं होता, ये असली लें। एक चम्मच अलसी और एक चुटकी उसमें नमक जैतून मिला के रोज़ाना एक बार या दो बार खा लिया करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो आपको फ़ायदा गोविंदा जी ज़रूर हो जाएगा। बहुत छोटा सा नुस्खा है जो हकीम साहब से आपने यहाँ पे जाना है, तो आप जल्दी से इसका सेवन कीजिएगा। अपनी फीडबैक कॉल के ज़रिए ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना आराम मिला है। दर्शकों, सब्र अगर आप लोग रख सकते हैं, सब्र के साथ आप लोग कोई भी नुस्खे अपनाते हैं या यूनानी उपचार लेते हैं तो आप किसी भी रोग से मुक्ति पा सकते हैं। कार्यक्रम लाइव है, लाइव आप लोग हकीम साहब से बात कर सकते हैं नंबर्स पे कॉल करके जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे। बात अगले कॉलर से, स्वागत है आपका। हेलो, हेलो
हेलो
अनिकेत, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैम हम बिहार सेमरा से बात कर रहे हैं।
आपका सवाल क्या है?
मैम दिनाय हो गया है उसी के बारे में डॉक्टर साहब का भक्ति साधना देखे हैं, उसी के बारे में थोड़ा देखना था।
क्या परेशानी हो गई है?
दिनाय हो गया है।
जी, आपको क्या प्रॉब्लम होती है आप ये बताइए।
दिनाय हो गया है, यही प्रॉब्लम है।
आपकी ना ये वाली बात हमें समझ में नहीं आ पा रही है, आप थोड़ा ठीक से बताइए।
खुजली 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 हो गया है।
खुजली होती है
जी।
शरीर में?
जी जी।
अच्छा, पता नहीं, देखिए आपने पूछ लिया, मैं तो बड़ा अजीब सा लग रहा था कि कौन सी बीमारी आई है नई। अच्छा देखिए, एक आता है नमक जैतून, जैतून का नमक, ये असली ले लें और दो चुटकी रोज़ाना पानी में मिलाकर एक बार पी लिया करें, आपकी खुजली का ठीक होना मुमकिन है।
तो मुमकिन सब कुछ है दर्शकों, जब आप लोग विश्वास रखते हैं अपने ऊपर और हिम्मत करते हैं खुद से कि हमें अब ये नुस्खे अपनाने हैं, हमें तो सेहतमंद बनना है। अपना कीमती वक्त निकाल के हकीम साहब आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं। अगर आप लोग लाइव उनसे बात करना चाहते हैं, घरेलू नुस्खे जानना चाहते हैं, तो इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने दिखाए जा रहे हैं। अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, स्वागत है आपका।
हेलो।
क्या नाम है?
हमें नमस्कार।
जी नमस्कार, आपका नाम क्या है?
एंजल।
एंजल, कहाँ से बात कर रही हैं?
हम लुधियाना पंजाब से बात कर रहे हैं।
आपका सवाल क्या है?
आ, हमने आपके यहाँ से दवाई मंगाई थी गौनसिया और जॉइंट हर्ब।
हम्म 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 हम्म।
हेलो।
जी।
वो जोड़ों के गोडों के ग्रीस के लिए मंगाई थी।
हाँ।
तो उन्हें खाना कैसे है अभी? वो पूछना था।
ठीक।
जी।
देखिए, गोंद स्याह को पाउडर बना लें और आधा ग्राम खाएं सुबह को नाश्ते के बाद, पानी से या बग़ैर चर्बी के दूध से। और जॉइंट के लिए जो दूसरी दवा है वो शाम को खाएं, एक कैप्सूल पानी से या बग़ैर चर्बी के दूध से रात को खाने के बाद दो बार खाया करें, एक दवा सुबह एक दवा शाम, तो आपके मरीज़ को फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। यूपी से हैं अमित, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी।
जी मैम नमस्कार।
नमस्कार।
मैम हकीम जी से बात हो जाएगी?
जी हो रही है, बताइए अमित।
जी सर नमस्कार।
आदाब।
सर वो हमारे जो पैर के अंगूठा है
हम्म।
उसकी जो उंगली है वो मतलब है सब पक जा रही है दो तीन साल से। दवा करा रहे हैं ठीक हो रहा है फिर वह पक जा रहा है उसमें से पस भी निकलता है।
ठीक है।
और फिर वो अंगूठा का मतलब कोहनी जो है वो कटवा भी देते हैं लेकिन फिर बाद में वही प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म।
किनको है प्रॉब्लम?
ये मुझी को है।
तो क्या गैंगरिंग बताया है?
क्या हुआ सर?
क्या मर्ज बताया डॉक्टर ने?
वो दवा कहते हैं इन्फेक्शन है खून में तो फिर इन्फेक्शन का दवा भी खाते हैं तो फिर नहीं सही होता है।
अच्छा, आपकी आयु कितनी है?
मेरी आयु सर सिक्सटीन ईयर है।
अरे बहुत कम उम्र है आपकी। तो देखिए, बैंडेज तो आपको करवानी है, रोज़ाना बैंडेज तो करवानी है। और देखिए, हल्दी आपके किचन में है और ये हल्दी दो चुटकी लें, ठीक है। और ये सोडा खाने का आपके किचन में है, वो एक चुटकी में जितना आए, ये दिन में एक बार दूध से खा लिया करें और बाकी सारा इलाज आप अपने डॉक्टर का करें। बैंडेज वक्त पे होनी चाहिए, रोज़ होनी चाहिए, और अगर दो बार भी करनी पड़े इसको तो कर सकते हैं, और ये एक बार रोज़ाना खाया करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी, हरियाणा से हैं रचना जी, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो हेलो
जी, प्रश्न कर लीजिए।
जी जी। मेरे को एलर्जी हो रही है मेरे फेस ही फेस में।
एलर्जी हो रही है कहाँ पे?
फेस पे है।
क्या होता है, दाने निकल आते हैं?
वो थोड़ा सा जैसे सर्दी हो या गर्मी हो बहुत ज़्यादा ना तो मेरे फेस पे पूरा लाल हो जाता है गाल।
अच्छा ठीक है, आपकी उम्र क्या है?
और मेरी उम्र है थर्टी सिक्स।
जी,
दाने भी।
ठीक।
दाने भी निकलते हैं। जी
और देखिए, सर्दी में किसी को भी ज़्यादा सर्दी में मॉइस्चराइज़र तो लगाना तकरीबन तय है। आ, हमारी भी त्वचा ऐसी होती है तो मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, वो तो आप खैर लगाती ही होंगी। अगर ये इसके आगे की बात है और दाने निकलते हैं और एलर्जी हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, तो फिर आप गोंद मोरिंगा सफ़ेद लें और एक ग्राम या आधा ग्राम पानी में मिलाकर या नारियल पानी में मिलाकर रोज़ एक बार ले लिया करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं शिव हमारे साथ दिल्ली से, स्वागत है आपका।
नमस्कार बहन जी।
जी नमस्कार, बताइए सर आपका सवाल क्या है?
बहन जी नमक कलौंजी क्या काम आता है? आपके यहाँ से नमक कलौंजी आया था, मेरे कब्ज है बहुत ज़्यादा।
ठीक।
ठीक है जी।
हाँ, दो चुटकी, ये चुटकी कहते हैं हम इन्हें, इसे दो चुटकी या आधा ग्राम एक गिलास पानी में मिलाएं और पी लिया करें इसे रोज़ाना, एक बार या दो बार बस। पहले एक बार शुरू करें और ये तेज़ी से फ़ायदा करता है। और ये ख़त्म होने तक आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, यूपी से है मोहित, स्वागत है आपका।
जी। जी क्या कहते हैं मेरी माता जी के घुटनों में दर्द होता है।
कितने वक्त से दर्द है?
और एक जी अभी से ही है, है कम से कम एक महीने से।
ठीक है। उम्र क्या है उनकी?
और उम्र है कम से कम पैंतालीस पैंतालीस साल और एक ही घुटने में दर्द होता है।
हम्म।
जी।
जी।
और बेटा काफ़ी दिन से होगा, वैसे आप हमने पूछा नहीं, ऐसी अपनी तरफ से कह रहे हैं। एक महीने में तो हमें कोई फ़ोन भी नहीं करता। काफ़ी पुराना दर्द हो तो वैसे तो करना चाहिए जल्दी, लेकिन पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है कि ज़्यादा वक्त से होगा दर्द। एक तो देखिए उनको वेस्टर्न टॉयलेट का प्रयोग कराइए, एक कुर्सी वाला बाथरूम आपके घर में हो, उनके प्रयोग के लिए अपनी ज़रूरत उस पर पूरी किया करें, इससे भी बहुत फ़ायदा रहता है। और कभी-कभी तो हम बग़ैर दवा के ही ठीक हो जाते हैं। अगर किसी को बहुत पुराना दर्द है, किसी सूरत नहीं जाता, तो देखिए मैं अक्सर बताता हूँ, एक आता है गोंद स्याह, काला गोंद इसे कहते हैं। अच्छा ये असली ले, नकली बहुत देने लगे लोग, बड़ी परेशानी है। और ये सस्ता इलाज है, एक दिन में पंद्रह सोलह रुपये खर्च होते हैं। ये कड़वा होता है और काला गोंद भी इसे कहते हैं। लेकिन इसके बदले में लोग एलवा दे देते हैं या ढाक का गोंद दे देते हैं, ये वो नहीं है, ये बिल्कुल अलग है। कोई नकली दे तो मत ले और असली ही लें। आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद, आधा ग्राम शाम को आप मम्मी को दे दें और पाँच सात दिन के बाद फ़ायदा शुरू करता है ये। थोड़ा सब्र करें, संयम रखें और ये सौ ग्राम भी असली मिल गया तो आपकी मम्मी को फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, फतेहपुर से है राम, स्वागत है आपका।
हाँ राम स्वरूप यादव बता रहे हैं सर।
राम स्वरूप जी बताइए क्या जानना चाहते हैं?
हाँ सर ऐसा है कि आपकी दवाई मुझको आर केयर मिली है।
हाँ।
तो उसको किस तरह खाना है उसमें तो परहेज बहुत दिया है और हम तो अंडा मीट मछली खाने वाले हैं नहीं।
ठीक है,
जी।
आप परहेज़ सिर्फ इतना करें कि खट्टी चीज़ें न खाएं, खट्टी और ठंडी चीज़ें। और माजून आर केयर आपके पास है तो एक चम्मच सुबह निहार मुँह गर्म पानी से लिया करें, और बहुत ज़्यादा परेशानी है तो रात को सोते वक्त भी ले सकते हैं। इतना परहेज़ आप तो कर ही सकते हैं कि आप खट्टी चीज़ें या ठंडी चीज़ें ना खाएं। अंडा मीट मछली कोई ज़रूरत नहीं खाने की, अगर आप नहीं खाते तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप वही अपनी दाल सब्ज़ी खाएं जो भी आपको पसंद है, और सब्र करें। ये इलाज चार पाँच महीने अगर करते हैं तो आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी, मिसेस सपना है दिल्ली से, स्वागत है आपका।
हेलो।
हेलो।
जी सपना जी बताइए, सवाल कर लीजिए।
मैं आपका प्रोग्राम अब भी देख रही हूँ। ऐसा है मैडम कि मैंने ना वहाँ फ़ोन किया था आपके यहाँ तो मेरे घुटनों में भी दर्द है, थायराइड भी है, ब्लड प्रेशर भी है।
हम्म
हाँ।
हम्म
और देखो ना सिरका मंगवाया था जैतून का और शुगर भी है और मैंने उनको गोंद सिया कहा था।
हाँ।
हम्म।
ठीक है।
तो उन्होंने गोंद सिया तो मना कर दिया, बड़े सिरके के साथ नहीं लेते। उन्होंने ना मेरे को टी केयर कैप्सूल भेजे थे।
हम्म।
तो वो तो मेरे को बाईस दिन बाथरूम का बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है, बेड से नीचे उतरते ही वही कमरे में ही हो जाता है मेरा।
टी फॉर टाइगर।
अच्छा ये बताइए, आपके पास टी केयर आया है ना?
हाँ जी।
ठीक।
जी।
हाँ दोनों ही दवाइयाँ सही हैं और ये भी आपको फ़ायदा कर सकता है। टी केयर एक सुबह ले कैप्सूल नाश्ते के बाद एक शाम को, और वो सिरका भी ले। आप थोड़ा संयम रखें, पाँच सात दिन के बाद फ़ायदा आपको शुरू होता है और दो तीन महीने अगर आप लेते हैं तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, तो सपना जी आपके पास सारे रॉ मटेरियल कैप्सूल पहुंच चुके हैं यूनानी के, तो आप ना सब्र रख के इनका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, जल्दबाजी मत दिखाइएगा। दर्शकों, जब आप लोग कोई भी दवाई का सेवन करते हैं, कोई भी नुस्खा आप अपनाते हैं, तो थोड़ा सा आप धैर्य रखिए। हड़बड़ी करेंगे तो बिल्कुल आराम नहीं मिलेगा, क्योंकि आप लोगों को बताए जाते हैं वो नुस्खे जो सीधा आप लोग हकीम साहब से जानते हैं। लाखों लोगों ने खुद को सेहतमंद बनाया है, अब आप लोगों की बारी है, आप लोग भी सेहतमंद हो सकते हैं। तो थोड़ा सा इंतज़ार करके हर एक नुस्खे को फॉलो कर लीजिएगा। लिख नहीं पाते हैं, समझ में कुछ नहीं आ पाता है कि नुस्खा कैसे बनाना है, फिर से अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो आप या तो हकीम साहब के यूट्यूब चैनल पे जाके फिर से वीडियोस देख सकते हैं, या फिर आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे क्वेरी कर सकते हैं।